हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rubi और स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गाजर के हलवे की रेसिपी। ये मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना सिखाऊँगी। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएँगे और ना ही हम इसमें खोए का यूज़ करेंगे और ना ही हम मावे का यूज़ करेंगे और फिर भी हमारा हलवा बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएँगे और आपके घर में सबको पसंद आएँगे। अगर आप इस रेसिपी को एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाएँगे। तो वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखिए और अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए और इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक में सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन बेल आइकन आता है उसे दबाकर ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा गाजर। तो यहाँ पे हमने लिया है 500 ग्राम गाजर और आप देख सकते हैं ये गाजर हमने पतले वाले गाजर लिया है। तो जब भी आप गाजर का हलवा बनाने के लिए गाजर ले रहे हैं तो आप पतले वाला गाजर ही लें, क्योंकि पतले वाले जो गाजर होते हैं ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं अंदर तक और ये जूसी होते हैं और मीठे भी होते हैं। तो गाजर को हमने आगे पीछे का भाग काट कर हटा दिया है और उसे अच्छी तरह से पानी से धो लिया है। ऊपर के जो रेशे होते हैं उसे हमने छीलकर हटा दिया है और ग्रेटर पर इस तरह से हमने कद्दूकस कर लिया है। और ये हमने लिया है दस पंद्रह काजू, इस तरह से हमने बारीक काट लिया है। दस पंद्रह बादाम, इसे भी हमने इस तरह से बारीक काट लिया है। ये हमने लिया है किशमिश, ये काले वाले अंगूर का किशमिश है। और थोड़ा सा इलायची पाउडर, चार टेबल स्पून घी और ये हमने लिया है एक चौथाई कप चीनी, क्योंकि हमने पतले वाले गाजर यूज किया है और ये गाजर बहुत मीठे होते हैं तो इसलिए हमने दो चम्मच ही चीनी यहाँ पे यूज करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने गैस ऑन करके एक साइड कढ़ाई रखा है गर्म होने के लिए और दूसरी साइड हमने दूध रखा है गर्म होने के लिए। तो आधे किलो गाजर में हमें आधा किलो ही दूध चाहिए। तो यहाँ पे मैं एक लीटर दूध ली हूँ, तो हमें पूरा दूध नहीं डालना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे घी और घी को हम गर्म होने देंगे। गैस का फ्लेम अभी हाई रखेंगे। तो घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर। रात का टाइम है इसलिए थोड़ा सा ये आपको इसमें परछाई दिख रहा है, पर कोई बात नहीं। गाजर डालने के बाद हम इस तरह से इसे घी में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
और इसी तरह से मिक्स करते हुए हमें इसे पाँच मिनट तक भूनना है। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से मिक्स करेंगे अच्छे से, फिर हम ढक देंगे और फिर हम इसे पाँच मिनट तक हम ढक ढक कर भूनेंगे। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये हमारा गाजर जो है ये जले ना, चिपके ना। तो इसे मैं ढक दे रही हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा दूध उबलने लगा है तो हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ढक के रख देंगे। और पाँच मिनट हो गया है और गाजर भी आप देख सकते हैं सॉफ्ट हो गया है। तो इसे हम इस तरह से हाथ से दबा कर देखेंगे तो ये सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो 500 ग्राम गाजर के लिए हमें 500 ग्राम ही दूध डालना है इसमें। और दूध डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और पहले जब हम गाजर भूनते हैं तभी हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना होता है। और अब जब मैं दूध डाल रही हूँ तो अभी हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करना है और लो फ्लेम पे इसे हमें ढक के पकाना है जब तक कि ये पूरा दूध सूख न जाए। तो बीच बीच में हमें चलाते रहना है तीन चार मिनट पे, नहीं तो इसमें जो दूध डाला है ना हमने, ये उफन कर बाहर आने लगेगा। तो इसी तरह से चलाते हुए हमें लगभग बीस मिनट तक इसे पकाना है। उसके बाद इस तरह का जब दूध ये सूख जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। गाजर का हलवा आप शुगर फ्री भी बना सकते हो, तो अगर आप शुगर फ्री बनाना चाहते हैं तो आप चीनी को स्किप कर सकते हैं। तो चीनी डालकर इसे हम इस तरह से मिक्स करेंगे और अब हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हमें इसे पकाना है ताकि हमारा चीनी अच्छे से घुल जाए और इसे हम सूखने देंगे। तो बस तीन चार मिनट लगेगा इसे सुखाने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सूख गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो जो भी हमने ड्राई फ्रूट रखा था उसमें से हम थोड़ा सा बचा लेंगे और बाकी का ड्राई फ्रूट हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा काजू, थोड़ा सा किशमिश, इलायची पाउडर और बादाम। और इलायची पाउडर हमने पूरा डाल दिया है और बाकी के ड्राई फ्रूट हमने थोड़ा सा बचा लिया है। तो हमारा हलवा बनकर तैयार है। तो इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं।
इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने हलवे को एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और ये जो हमने ड्राई फ्रूट बचा के रखा था, इसे हम इस तरह से इसके ऊपर डाल देंगे ताकि ये देखने में और भी सुंदर दिखे। तो इसे आप गरम-गरम ही सर्व करें। तो बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बना है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा। आपका कमेंट हमारे लिए बहुत मायने रखता है। जब आप लोग के अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं तो मुझे पढ़कर खुशी होती है और मैं मोटिवेट होती हूँ वीडियो बनाने के लिए। तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं फिर मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।